हेलो गाईज, वेलकम बैक टो आवर चैनल, गौरी मिस्टे डिजाइनर्स, आज के इस वीडियो में हम सिखाने वाले हैं, फैबरिक नॉलेज के बारे में हम आपको बताने वाले हैं, कि फैबरिक को कैसे आप लोग को आइडिटिफाय करना है, कौन सा फैबरिक के इस ड्रस मे यूज होगा, बहुत सारे टाइप के, at least 30 to 40 टाइप के फैबरिक बताने वाले हैं, कौनली जो यूज होता है, और जो आप लोग को शाहिए नाम ना पता हो, इस टाइप के फैबरिक हम बताने वाले हैं, तो स्टार्टिंग हम करेंगे, नॉर्मल फैबरिक से, हम पांच वैराइटी आती है, क्रेप फैबरिक में भी चार से पांच वैराइटी आती है, वो हम बताने वाले हैं, तो यह फर्स्ट है बटर क्रेप फैबरिक, इसको हम लाइनिंग यानि अस्तर में यूज करते हैं, अस्तर में यानि कि जॉर्जट में अगर आप पूर्ती ब बटर क्रेप फैबरीक हो गया, अब इसके अंदर प्रिंटेड क्रेप भी आता है, जैसे कि ये वाला फैबरीक आप मीट देख रहे हैं, ये वाला हम टॉप्स में यूज करते हैं, अब एकदम सॉफ्ट फैबरीक का बेस होता है, अब एकदम मुला हम फैबरीक होता है, शॉफ्ट फैबरीक होता है, तो ये हम टॉप्स में यूज कर सकता है, वन पीस में यूज कर सकता है, यानि कि ये वाले ड्रेस में हम अगर इसी को डबल लाइनिंग की तरह यूज करें, तो भी चल जाता है, तो यह वाला जो fabric है वो हम dresses में ही है, tops में use कर सकते हैं, इसको printed krepe बोलता है, printed krepe और krepe की तीसरी variety है French krepe, French krepe fabric हम कभी use कर सकते हैं, जब client का budget कम हो और client का budget कम हो और उनको कम पैसों में अगर dress चाहिए और look एकदम अच्छा वाला लाना है हम skirt में, draping skirts में ये वाला fabric use करते है ये वाला fabric crepe base में थोड़ा shining होता है और shining के साथ ये वाली fabric थोड़ी soft होता है तो हम इसमें draping के skirt आसा नीप से बना सकते है और ये वाली fabric का dress बहुत ही अच्छा look देता है designer finishing आती है इसमें और ये वाला fabric 50 to 80 rupees मिल जाता है हमारे सूरत में 40 है, 50 में मिल जाता है अराम से आपके हैं शायद 80 में मिल जाएगा तो ये क्रेप में shining वाला material होता है shine जैसा देता है और सस्ते में इसका dress बन जाता है तो अगर कम budget हो किसी का तो हम ये वाला fabric use करता है उसके बाद हमारे lining में हम use करता है centum, centum, ये वाला fabric का नाम है centum इसको हम net के नीचे lining में use कर सकता है ये भी थोड़ा soft ही होता है अगर net में आपको कड़क look लाना है, अंदर से stiffness लाना है तो हम taffeta silk use करते है taffeta silk, लेकिन अगर आपको net में soft लहेंगा बनाना है या कोई भी net की कूरती बनानी है transparent fabric की कूरती बनानी है जिसमें नीचे से shining लाना है तो हम ये वाला centum use करेंगे तो centum, ये हो गया centum ये french crepe french crepe और centum में क्या difference है centum जो होता है, वो एकदम जो है low quality का दिखता है यानि कि cheap fabric लगता है अगर हम main fabric में यूज करें तो ये main fabric में यूज नहीं कर सकते है centum जबकि french crepe rich look देता है जो की हम main fabric में यूज कर सकते है तो centum को आपको main fabric में यूज नहीं करना french crepe को आप main fabric में यूज कर सकते हो तो अभी हम आ जाते है है satin में satin में भी 4-5 टाइब के फैब्रिक्स हैं जैसा कि यह एक 1st satin है जो कि Fused satin है इस में paper fusing किया हुआ आता है यह हम और कोई भी net के लेंगे में यूज कर सकते हैं और इस से हमारा नेट का लेंगा फुगा हुआ दिखेगा क्योंकि इसमें फ्यूजिंग है पहले से तो ये वाला सैटिन फ्यूजड सैटिन हम इसको बोलेंगे ये उपर से सैटिन जैसा दिखते है और अंदर वाइट या ब्लैक कलर का फ्यूज आता है तो इसका यूज हम स्टिफनेस दिखाने के लिए करते हैं और गंजा का लेंगा बनाते वक्त आप ये जरूर यूज किजिए लाइनिंग में ताकि बार भी लुका है और दूसरा सैटिन एकदम सॉफ्ट सैटिन जो हम एज़ा में फैब्रिक भी यूज कर सकते हैं ये इंपो अधरिक का बना हुआ है तो आप ये में फैब्रिक में जरूर यूज कर सकते हो और अभी आगे नॉर्मल सैटिन जो थोड़ा कड़क सा दिखेगा जो हम लाइनिंग में यूज कर सकते हैं जो चीप क्वैलेटी का दिखता है अकर में फैब्रिक में यूज कर तो चीप तो दोनों में आपको difference दिख रहा होगा यह वाला आपको rich look में दिख रहा होगा यह है एकदम net के अंदर यूज कर सकते है baby frocks में या फिर कोई भी लेंगे में फुला हुआ नेट का लेंगा या और गंजा का लेंगा उसमें हम यूज कर सकते हैं फिर हमारा lining में हम यूज कर सकते हैं टाफेटा सिल्क टाफेटा सिल्क चाड़ से पांच साल पहले as a main fabric बहुत सारे लोग यूज करते थे गाउंस भी बना देते थे लेंगा भी बना देते थे लेकिन अभी इसके quality भी cheap quality में या आने लग गया है तो फिर इसको हम lining में यूज करते हैं इसको हम organza में organza का लेंगा बनाना net का लेंगा बनाना या baby frogs बनाने net के तो उसमें हम अस्तन में यूज कर सकते हैं ये वाला लेंगा ये वाला fabric हम अस्तन में यूज कर सकते हैं कोई भी लेंगे में ताफिटा सिल्क बोलता है इसको इसका नाम है ताफिटा सिल्क जो कि कड़क बेस में आता है ब्लैक लाइनिंग साइड में आप देखो कि तो ब्लैक थ्रेड्स दिखेंगे उसके बाद हम सिल्क में आ जाते हैं सिल्क में कौन-कौन से फैबरिक होते हैं रो सिल्क जैसे कि यह फर्स्ट वाला है रो सिल्क फैबरिक हम इसको बोलेंगे या दूप चाय फैबरिक भी बोल सकता है इसके अंदर ग्रीन और लाइट ग्रीन दोनों टाइप्स का फैबरिक द दिखता है, ग्रीन और लाइट ग्रीन दोनों दिखता है, इसको धूप चाय या रॉस सिल्क जैसे बोल सकता है, इसको भी हम ऐसा में फैबरीक यूज कर सकते हैं, अगर हमें चीप क्वैलेटी का ड्रेस बनाना है, यानि कि लो बजट का ड्रेस बनाना है, तो हम ये वाला फै और गज्जी सिल्क, गज्जी सिल्क आ जाता है, ये वाला फैबरीक है हमारा गज्जी सिल्क, गज्जी सिल्क ठिक बेस में होता है, राइट साइड से ये इस तरह से दिख रहा है, और अंदर तरफ से ये क्रेप बेस की तरह दिखता है, यानि शाइनि नहीं दिखता, तो एकदम वेलवेट जैसा शाइनी और ग्लॉसी फैबरीक दिखता है यह बहुत ही रिच लुक में आता है यह आप एंबरडर लहेंगा डिजाइनर लहेंगा बनाने जाओगे तो आप यह फैबरीक जरूर से यूज कीजिए इससे फैबरीक की क्वालेटी ड्रेस की क्वालेटी बहुत ही अच्छी और शाइनिंग वाले दिखेगी यह 300-400 रुपीज मेट रहा था प्यार गजी सिल्क आप यूज करो और यह डायेबल होता है जो कि यह डाये किया हुआ में पास फ्लाइट परपल कलर का जो मैं ब्लाउज में यूज करने वाली हूँ उसके बाद एक और सिल्क बैस में है जो कि एकदम थिक मूटा फैब्रिक है आप उपर से सैटीन की तरह दिख रहा है और अंदर से क्रेप की तरह दिख रहा है आप देख सकते हो यह वाले फैब्रिक को अंदर से यह ऐसा शाइनिंग नहीं है और उपर से शाइनिंग है इस गजी सिल्क और इसमें, अगर जिसको नॉलेज नहीं होगी उसके लिए तो गजी सिल्क और ये सेम ही है लेकिन गजी सिल्क आ जाता है high-quality fabric में, important fabric में और ये आ जाता है cheapest fabric में, यानि low budget वाले फाबरिक में उसके बाद हमारे पास है modal silk जो की वो भी 200 रुपीज मेटर के आसपास आता है जो हम rich look वाले designer dresses में use कर सकते हैं जिसमें हमें soft look लाना हो soft gown बनाने हो stiff gown नहीं बनाने हो तो ये इस तरह से उपर से एकदम shining base में satin की तरह दिखता है और अंदर से जो है ये होता है modal silk fabric तो इसका नाम है modal silk fabric ये आप जरूर से try कीजिए अगर आपको soft लहेंगे designer लहेंगे use बनाने हैं आपको तो ये modal silk fabric के option में आप जरूर जाएए अगर आपको blouse बनाना है handwork वाला तो भी आप modal silk blouse में बहुत ही अच्छा लोग आएगा आप उसमें बना सकते हैं तो silk में मैंने आपको चार से पांच तरह की quality बताई और satin में एक quality और बतानी रहे गई जो है की है printed satin ये है printed satin जो कि हम shirts में यूज कर सकते हैं jump suit में भी यूज कर सकते हैं और आजकल core sets बना रहे हैं यानि की top shirt and pant matching जो की night suit की तरह दिखता है लेकिन होता नहीं है night suit वो हम बाहर जाने के लिए पहन सकते हैं तो ये है soft satin with print यानि ये printed satin में आ जाएगा ये वाला fabric जिससे हम कोई भी dress बना सकते हैं अच्छे look वाला फिर lycra ये lycra base में हमारे पास थोड़ा soft fabric है transparent fabric जो की हम कूर्ती में यूज कर सकते हैं gowns में यूज कर सकते हैं layer वाले कोई भी चीजों में ये हमने Mumbai workshop में यूज किया था blouse बनाने के लिए and draping वाला part बनाने के लिए जो की बहुत अच्छा लग रहा था उसके बाद हमारे पास silk base में एक और fabric है जिसमें इस तरह से print दिखाई देती है यानि thread work है ये वाला भी 100 तू 150 रुपीस मीटर के budget में आ जाता है इसमें golden lines भी दिख रही है यानि इसको हम raw silk embroidered raw silk thread work वाला fabric बोल सकते है इसके बाद हम आ जाते हैं जॉर्जेट base पे जॉर्जेट में कौन कौन से fabric है पहले जो plain जॉर्जेट होता है वो अब जॉर्जेट में दो quality आएगी plain जॉर्जेट में एक होता है semi जॉर्जेट और एक होता है pure जॉर्जेट और एक 60 gram फैब्रीक तो ये वाला है वो 60 gram वाला नहीं है ये वाला है semi जॉर्जेट है 60 gram वाला 50 to 60 रुपीज मेटर आता है semi जॉर्जेट 80 रुपीज मेटर आता है प्यार जॉर्जेट 150 या 200 उपीस तक आते हैं तो इस तरह से जॉर्जेट बेस में सेम फैबरिक मिलेगा ये थोड़ा ट्रांस्परनेंट लूक वाला इस तरह से फैबरिक होता है जो कि हम दुपटे में यूज कर सकते हैं और ड्रेस के दुपटे में यूज कर सकते हैं और पूरा गाउन भी बना सकते हैं सॉफ्ट हैंड एमरेडरी वाला गाउन बनाना हो तो बहुत ही अच्छा लगेगा जो कि अगर आप बिगिनर है तो अवाइड कीजिएगा जॉर्जेट में ड्रेसेस बनाना फिर Chinon फेबरीक है Chinon में दो क्वालेटी का आता है semi chinon और pure chinon semi chinon 60 to 80 रूपीज में आता है और pure chinon 100 to 150 रूपीज में के सरी 150 to 200 के बजेट में आएगा तो इन दोने में क्या difference है ये जो हाथ होड़ा cheap क्वालेटी का दिखता है यानि budget friendly हो जाता है लुक में थोड़ा सा डिफरेंट आएगा ड्रेस बनाने के बाद में, तो ये वाला चीनॉन इस तरह से इसमें लाइन लाइन्स बनी होती है, शाइनिंग फैबरीक होता है, और जर्जेट की तरह दिखाई देता है, ये है सैमी चीनॉन, ये भी हमने मुंबई वर्क्शॉप पॉलरे ड्रस में यूज़ क्या था, ओपर ड्रेप वाला पैटरन मनाने के लिए, वायड वाला, और ये है प्यार चीनॉन, जो कि हम साधियों में यूज़ कर सकते हैं, अड्रेस में यूज़ कर सकते हैं, और इसका ड्रेस एक्दम रिच लूक वाला लगेगा, यानि जब अब आपके कोई ड्रस देखते हो, जो कि 2000 में दिख रही है कहीं, और सेमी ड्रस 10,000 में दिख रही है, तो यह ही डिफरेंस होता है, फैब्रिक क्वालेटी का, और जॉर्जट में एक प्रिंटेड जॉर्जट है, जिसका मैं शेर्ट हमेशा पहनती हूँ, आप मेरी इंस्टा इससे हम मेरे गाउन्स आपने देखेंगे, उसा प्रिंटेड जॉर्जट में बनाए हुए, एक डबल जॉर्जट आता है, जिसमें यही प्रिंट डबल दिखती है, और थोड़ा थिक बेस में होता है, तो जॉर्जट क्लियर हो गया, अभी हम और गांजा पे जाएंगे, और गांजा में चार से पांच वैरेटी होती है, अभी नएट भी बाकी है ना, और गांजा में, प्लेन और गांजा, नहीं है, ओके यह वाला अभी जो न्यू और गांजा निकला है, वो यह जिमी चू है, और इससे एकदम सॉफ्ट ड्रेस बन, मतलब सॉफ्ट हो रहे है जिमी चू बोलता है, इसको ऐससे में करूँगी, तो शाइनिंग लगेगा, वो वाला लेके है और परपल वाला उसमें से, उसमें शाय्न दीखरेगे, इसको जिमी चू और गांजा बोलता है, प्लेन और गांजा भी आमने नहीं निकाला, इस ही कि थोड़ी दो क्वालेट भी बोलता है उसको तो ये टीशू नेट में जीमी चू फैबरिक आया है एक दम शाइनिंग लग रहा है ये वाला लहेंगे का वीडियो हमने इंस्टाग्राम में डाला है वो जरूर देखेगा उसका फॉल और इफेक्ट से बहुत ही सुंदर आया हुआ है इसमें आप हैंड प्रिंचू फैबरिक होता है जो कि और लुद्धा बेस में फिर और उर्गांजा होता है प्रिंटेड और गांजा जिसके आप बहुत ही सुंदर सुंदर पॉफ्सली वाले गाउन मना सकते हों जो अभी बहुत चल रहे हैं तो यह प्रिंटेड और लुदा फैबरिक है जिक है 20 और नार्मल और ऑर्गांज दिल जायेगा हमार कि तो और इस सूरत में है पर यह थी प्रिंटेट क्यप रिक बना सकते ह् Yeh passed कि आप आफिक ने प्रिंटेट अगयों प्रिंस शेट सोते हैं जिसकी रेट थोड़ी कम होती है में इसके तो वो इस तरह से printed fabric में बनेते हैं इसमें भी एक cotton होते हैं printed और एक क्रेप होते हैं तो यह वाला fabric printed क्रेप है इसमें बहुत ही अच्छी print है मेरे पास ही जिससे हम कुछ बनाएंगे फिर यह cotton fabric है जिससे हम cotton के लेंगे बना सकते हैं बलाउस बना सकते हैं कौटन की कुर्टी बना सकते हैं गाउंस बना सकते हैं अगर डेली वेर के बनाने हो इसमें printed cotton भी आता है cotton में भी बहुत सारी quality होती है हमें हाथ ऐसे लगा के देखने का आइडिया होना चाहिए इसमें golden print है उपर cotton के उपर golden print वाला fabric बहुत ही अच्छा effect देता है तो आप लोग यह यह यूज कर सकते हो कूर्टी इसमें और फिर cotton अस्तर होता है जो कि 35 रुपीज मेटर तक मिल जाएगा यह हम cotton अस्तर यूज कर सकते हैं blouses में अंदर लहंगाज में लास्प में अंदर डालने में जिससे हमें suffocation ना हो इसलिए हम cotton अस्तर अंदर यूज कर देता है जैसे कि blouse बना रहे हैं जोर्जिट का अंदर हमने sand tune यूज किया तो sand tune के अंदर cotton लगाना बहुत ही ज़रूरी है ताकि suffocation ना हो यह भी printed cotton है जो कि men's shirt का है थिक फैबरिक है यह भागलपूरी silk फैबरिक है जिससे हम men's kurta's बनाते हैं भागलपूरी silk को आप कैसे पहचारोंगे इसमें धागे धागे ज्यादा निकलते हैं और एकदम silk मोटा होता है थोड़ा और lining lining दीखेगे आपको फैबरिक के बीच में देखो यह men's kurta भी यूज़ कर सकते हैं easily और लेंगा भी मना सकते हैं कम budget वाला fusing भी हम बताने वाले हैं पहले में net fabric बता देती हूँ net fabric यह इस तरह से है हमारे पास बताने के लिए उन लिए हैं sale के लिए नहीं है यह net fabric में दो quality आती है एक में आप देखोगे तो square lines बनी देंगी और एक में cross तो cross वाला पर्चेस करोगे तो better रहेगा उसकी जो effect बहुत ही अच्छी आएगी और यह थोड़ा stiff में आ जाएगा black इसमें soft भी आता है अगर आपको जो flary वाली frocks बनानी है तो skip वाला लीजिए नहीं तो soft वाला लीजिए ग्लीटर वाला किदर गया प्लेन नैट ग्लीटर नैट है जो इसी के ऊपर ग्लीटर दिया हुआ है प्लेन नैट ग्लीटर नैट तो सीधा नैट बोल सकते है इसको या आईलेट फैब्रीक बोल सकते है ऐसे होल होल वाले जो भी फैब्रीक होते है या आईलेट नैट फैब्रीक हो गया क्योंकि इसमें eyelet जैसा देखोगे आखे जैसा बना हुआ है cutting तो इसको eyelet net fabric search करोगे तो ये fabric ज़रूर आजाएगा eyelet tops भी होता है इसके बना के पहनते है सब बहुत अच्छा लगता है हम kids frock में use करने वाले हैं जो कि हमारा online class चल रहा है फिर lycra glitter fabric ये stretchable होता है ये हम kids frock के उपर वाले part में use कर सकते हैं पूरा one piece बनाना हो तो भी हम ये use कर सकते हैं या फिर glitter वाली paint बनानी हो उपर organza का top बना लीजे नीचे इसकी paint बना लो तो भी बहुत अच्छा लगेगा योग में जाधा तर फ्रॉक्स में use होता है बच्चों की ये इस तरह से shining है इसमें glitter नहीं निकल रहा और इसमें glitter जड़ने वाला fabric भी आता है वो हमने निकालने का risk नहीं लिया भी वो गया ना भी यहां का सारा ये वाला velvet fabric है velvet में भी बहुत सारी quality आती है ये वाली अच्छी quality वाल फैब्रीक है soft है ये इसके लहेंगे बना सकते है इसके लहेंगे बना सकते है blouses बना सकते है only for winter season इसका मैं one piece बनाने वाली है जिसका वीडियो मैं जरूर डालूंगी बनार्सी कि ज़र है वो तो main है ये बनार्सी फैब्रीक बता रही है जो कि अमने blouse बनाया था इसका सब्या साची कट वाला बहुत ही लोगों ने देखा था आप इंस्टाग्राम पर जाके जरूर चेक कीजिए ये बनार्सी फैब्रीक जिसमें आपके silk base के उपर ये golden golden का वर्क दिखता है और अंदर की तरफ इस तरह धागे-धागे दिखेंगे तो वो हो जाएगा बनार्सी और दूसरा बनार्सी का quality ये ऐसा आता है जिसको jacquard भी बोलता है जिसके men's के शेरवानिया ऐसा बहुत अच्छा लगता है jacquard fabric का heavy quality का लो तो जिसके अंदर ऐसा दिखता है जैसे कि jacquard fabric में इदर golden बुटे दिख रहे है और इदर blue है तो यही सेम पार्ट में पीछे blue दिखेगा और golden में blue दिखेगा jacquard fabric में ऐसा होता है heavy silk में बहुत सारे fabric होता है उपाड़ा silk और बहुत सारे वह वाले fabric अभी हमने नहीं निकाले पार्ट टू इसका डालने का ट्राय करेंगे तो बहुत सारे fabric हैं जिसके नाम इतने अजीब-जीब होता है लेकिन अगर आप fabric के shop में जाओगे अगर आपको कोई specific dress बनाना है तो उसके लिए वह नाम लेना ज़रूरी होगा तब ही आपको वह fabric मिल पाएगा तो बनार्सी और जकार में मैंने दो fabric बता दिये velvet भी बता दिया है अभी यह जो net के उपर sequence वाला fabric है जो हम blouse में यूज़ कर सकते है net sequence fabric इसका आपने एक blouse बनाया था वो भी बहुत अच्छा लग रहा था और गांजर ड्रेस के उपर आपने देखा होगा फिर यह lycra है जो ड्रेपिंग ड्रेस में यूज़ करते है लाइक्रा यह उपर से ऐसा दिखाई दे रहा और अंदर से ऐसा दिखाई दे रहा यह stretchable होता है इस तरफ से इसके jagins भी बना सकता है denim fabric भी नहीं निकाला है denim यह सब हम next part में cover करेंगे उसके qualities यह सब के बारे में अब हम fusing के बारे में देखने वाला है तो fusing यहाँ पे lycra fusing वहाँ पे हैं तीन टाइप के fusing मैं दिखा रही हूँ इदर सारा डिखला हो गया पहाड बन गया यह paper fusing है जो 20-30 रुपीज मिलता है यह bags बनाने में यूज करना है dresses में नहीं करना यह इस तरफ paper की तरफ फटर अगर अपने dress में यूज कर दिया आता है यह lycra fusing जो के हम हमारे कोई भी dress को stiff दिखाने के लिए यूज कर सकते है लेंगाज में यूज कर सकते है कली वाले लेंगे में ब्लाउज में यूज कर सकते है इसमें white और black color का fabric आता है यह lycra fusing बोलता है इसको lycra fusing और next dhothik anwash dhothik anwash one side stickable होता है और यह cotton fabric के base में आता है इसको dhothik anwash बोलता है क्योंकि dhothi जैसा cotton fabric का बना हुआ one side stickable होता है यह men's blazer में यूज कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में हमने at least 50 types की fabric बता दिया होंगे rates भी बताने के try की qualities में बताने के try की अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो like जरूर कीजेगा अगर channel पे new आये हो तो subscribe जरूर कीजेगा thank you so much for watching till this point तो आज का इस वीडियो कैसा लगा और अगर आपको अच्छा लगाओ कुछ new सीगने मिलाओ तो comment करके ही जरूर से comment के बिना चले जाओगे तो अगर आप मुझसे personal doubt पूछे कि what's up यार ऐसे तो मैं आपको बूल जाओँगे जो लोग मेरे ID पर comment करते हैं मैं उनको याद रखती हूँ और उनका call या message आता है तो सबसे पहले reply करते हैं और अभी हमारा app भी है जहां से आप हमारे courses ले सकते हो और perfect fitting की blouses पना सकते हैं जैसे हमारे online class और offline classes के students के आते हैं तो वो आप जरूर से app डाउनलोड कर लीजिए थाकि important points मिस ना करो हमारे classes के तो वो आप जरूर से डाउनलोड करके रखें और classes courses जरूर चैक कीजिएगा blouse, dresses, gowns, draping सारे courses आपको मिलेंगे और हम देते हैं आपको 100% fitting guarantee जो कि आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगी तो एक बार app डाउनलोड करके जरूर चैक कीजिए हमारे student work जरूर देखेगा और अगर अपने course पहले से कोई लिया हुआ है तो उसका review देने किली, play store पे review जरूर देजेगा जरूर देजेगा, bye bye थैंक यू सो मुच पर वाचिं तिल इस पॉंट